हाय एवरीवन, मैं सादिया रज़ा, आपकी स्पेशल एजुकेटर और ट्रेनर। आज जिस टॉपिक पर हम डिस्कस करेंगे that is prompt. Before starting the detail of prompt, मैं एक बात डिस्कस करना चाहूँगी कि कुछ पेरेंट्स जब थेरापी के लिए जाते हैं तो कहते हैं कि जहाँ से हमारा बच्चा पहले सेशन ले रहा था वहाँ इतना ज़्यादा प्रॉम्प्ट करते हैं कि बच्चों को अब प्रॉम्प्ट की आदत हो गई है, यानी वो प्रॉम्प्ट के इतने आदी हो गए हैं कि इंडिपेंडेंटली कोई भी टारगेट खुद से अचीव नहीं कर सकते। तो let me tell you one thing, अगर किसी भी प्रोफेशनल थेरापिस्ट को प्रॉम्प्ट का यूज़ बहुत अच्छे से आता है, उसको फेड करना आता है, तो कभी भी आपके बच्चे की जो इंडिपेंडेंसी है वो प्रॉम्प्ट पर नहीं होगी। वन मोर थिंग कि थेरापिस्ट के पास तो आपका बच्चा वन और टू आवर्स के लिए ही है, all the rest of the time जो है वो बच्चा आपके पास ही है। तो प्लीज़ जिस थेरापिस्ट के पास आप जा रहे हैं उससे अपने पॉइंट्स क्लियर कि थेरापी में क्या चल रहा है, कौन कौन से प्रॉम्प्ट हमारा बच्चा यूज़ कर रहा है, क्या क्या रीइंफोर्समेंट चल रहे हैं, ताकि वो चीज़ सेम आप घर पर फॉलो करें। अगर आप सेम थिंग्स घर पर फॉलो करेंगे तो आपके बच्चे की रिकवरी फास्ट होगी और आहिस्ता आहिस्ता इसके इश्यूज़ सॉल्व होते जाएंगे। सो, अब हम प्रॉम्प्ट की बात करेंगे कि प्रॉम्प्ट होता क्या है। It is a support जो हम बच्चों को देते हैं। जैसे अगर एक नया बच्चा थेरापिस्ट के पास जाता है, स्टार्टिंग में वो डरा हुआ होता है, तो थेरापिस्ट इसे कहते हैं कि हम आपके साथ हैं, आप टारगेट शुरू करें। We will provide you assistant to achieve that target. और जब भी आप न्यू टारगेट इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं तो प्लीज़ एक बड़ा टारगेट मत उठाएं जिससे बच्चा डिस्करेज हो। इस बड़े टारगेट को आप छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर लें, फिर इसे प्रॉम्प्ट करें ताकि वो टारगेट बच्चा जल्दी से जल्दी अचीव करे। और बिटवीन the session आपने नो का वर्ड नहीं यूज़ करना, इससे बच्चे की मोटिवेशन डाउन होगी। प्रॉम्प्ट का मेन वर्क ही ये है कि थेरापिस्ट को नो का वर्ड ना यूज़ करना पड़े, इसीलिए हम बड़े बड़े टारगेट को छोटे-छोटे पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, प्रॉम्प्ट करते हैं और उसको बच्चा अचीव कर लेता है। तो सबसे पहला जो प्रॉम्प्ट है वो है तो वो है gestural prompt. Gestural prompt can be any action, it can be any pointing. जैसे सेशन के दौरान हम बच्चे को कहते हैं what you can say in this room, तो अभी तो इसको ये टारगेट नहीं आता, तो हम इसे जेस्चरल प्रॉम्प्ट देते हैं। लाइक, आ, हम फिंगर से पॉइंट करेंगे, टीवी, ड्राइंग, क्लॉक। ये मैंने जेस्चरल पॉइंट दिया है उसी चीज़ को पॉइंट करके।
This is my action to point that thing which one is right now present in the room. तो इससे क्या हुआ कि बच्चे को हेल्प मिल गई, तो उसे उसी चीज़ को देखना है जहां मैंने अपनी फिंगर से इशारा किया और फिर रिप्लाई करना है। So this is a gestural prompt. So the next one is full physical prompt. जब स्टार्टिंग में बच्चे थेरापी के लिए आते हैं तो उनके बहुत से बिहेवियर्स होते हैं, क्योंकि पहले उनके ऊपर कभी काम ही नहीं हुआ होता। तो इन बच्चों के लिए फुल फिजिकल प्रॉम्प्ट यूज़ किए जाते हैं, जिनका कोई भी टारगेट अचीव नहीं हुआ होता, कोई उनको इंस्ट्रक्शंस नहीं आती। फॉर एग्जांपल, जब हम इनको बोलेंगे कि क्लैप your hands, तो उन्होंने पहले कभी ये नहीं सुना, तो उनके दोनों हाथ हम फुल फिजिकल प्रॉम्प्ट करके उनको क्लैप हैंड करवाएंगे। This is called full physical prompt. One more example, Suleman अपने ब्रदर को गुड बाय सिखाना चाहता है। सुलेमान ने अपने ब्रदर का हैंड पकड़ा, उसे अप एंड डाउन मूव करना स्टार्ट कर दिया। समटाइम हम अपने बच्चे को हैंड ओवर हैंड प्रॉम्प्ट देंगे, उनको पैंट पहनने में हैंड ओवर हैंड हेल्प करेंगे और इसी तरह उनकी टेबल से बुक्स उनकी प्रॉपर जगह पर रखने में भी उनकी हैंड ओवर हैंड मदद करेंगे, like in this video. Our next prompt is partial physical prompt.
हम सेम एग्जांपल लेते हैं हैंड पकड़कर बाय बाय करवाने की।
ये हमने फुल फिजिकल प्रॉम्प्ट दिया बच्चे को उसका हैंड पकड़कर, लेकिन पार्शियल में हम उसके हैंड को टच करेंगे कि तो उस, तो उसको समझ में आ जाएगा
कि हैंड से मैंने बाय करना है।
So this is called partial physical prompt. In this Suleman ने जेंटली अपने ब्रदर के हैंड को या एल्बो को या शोल्डर को टैप किया, तो उसके ब्रदर ने अपने हैंड को अप एंड डाउन मूव करना स्टार्ट कर दिया। So next prompt is full verbal prompt. इसमें हमने बच्चे को क्वेश्चन दिया है what is your name, तो अभी तो इसको नहीं आता कि मेरा नाम क्या है, तो हम उसको फुल वर्बल प्रॉम्प्ट करेंगे, like what is your name, it's Sameer, Sameer, what is your name, Sameer. तो जब नेक्स्ट टाइम हम इससे पूछेंगे what is your name, तो एकदम से उसको याद आ जाएगा कि मुझे ये प्रॉम्प्ट दिया है समीर, तो समीर इसका आंसर होगा।
Next one is partial verbal prompt. Partial verbal prompt क्या है? पार्शियल वर्बल प्रॉम्प्ट भी यही है, बट थोड़ा छोटा है, थोड़ा छोटा वर्बल प्रॉम्प्ट है। इसमें सेम एग्जाम्पल ही लेते हैं, what is your name. अब इसको हम समीर पूरा वर्ड यूज़ नहीं करेंगे, अब हम कहेंगे what is your name, स स स, like this. It's partial verbal prompt. तो वो एकदम से आंसर करेगा समीर, क्योंकि हमने उसे थोड़ा सा इशारा दिया स स, इसी से वो समझ गया Sameer. Next one is visual prompt. Visual prompt में क्या है, हम वीडियोस भी यूज़ करते हैं, हम फ़ोटोज़ भी यूज़ करते हैं। जैसे अगर मैं बच्चे को बोल रही हूँ कि टेल मी अ फ्रूट, अभी इसे नहीं पता है कि फ्रूट क्या है, मसलन अभी उसे नहीं पता कि वेजिटेबल और फ्रूट क्या है। तो अगर हमने इसे फ्रूट के नेम याद करवाने हैं तो हम उसे एक तस्वीर दिखाते हैं मैंगो की, आ, उसे पता है कि दिस इज़ अ मैंगो, वो इस फ़ोटो को आइडेंटिफाई करता है, बट उसे ये नहीं पता कि दिस इज़ अ फ्रूट। लेकिन जब हमने इसे कहा कि टेल मी अ फ्रूट और इसको ये पिक दिखाई तो तब वो बोलेगा मैंगो। इसी तरह अगर आप बच्चे को सॉक्स पहनने को कह रहे हैं तो आप सॉक्स की पिक्चर हैंड में पकड़कर बच्चे को शो करवा कर सॉक्स पहनने को बोलेंगे तो बच्चा फ़ौरन समझ जाएगा और सॉक्स पहन लेगा। इसी तरह अगर हम शूज़ की पिक्चर दिखाकर उसे शूज़ पहनने को बोलेंगे तो वो फ़ौरन समझ जाएगा और शूज़ पहन लेगा, लाइक दिस। अब बात आती है कि प्रॉम्प्ट को फेड कैसे करना है, प्रॉम्प्ट को कम कैसे करना है। तो पार्शियल फिजिकल प्रॉम्प्ट और पार्शियल वर्बल प्रॉम्प्ट, ये प्रॉम्प्ट इसीलिए बने हैं कि जब बच्चा फुली फिजिकल प्रॉम्प्ट और वर्बल प्रॉम्प्ट को के टारगेट को अचीव कर ले तो हम इसको पार्शियल फिजिकल प्रॉम्प्ट और पार्शियल वर्बल प्रॉम्प्ट देना स्टार्ट कर देंगे। मसलन अगर बच्चे को शूज़ पहनाने के लिए हम उसे पिक्चर दिखा रहे थे, शूज़ की पिक्चर दिखाकर उसकी हेल्प कर रहे थे शूज़ पहनने में, तो नेक्स्ट हम क्या करेंगे कि हम उस शू उस पिक्चर को स्मॉल कर देंगे, उसके बाद हम उसे ब्लर कर देंगे, उसके बाद हम उस पिक्चर्स को लाइंस में कर देंगे, उसके बाद हम उसको बिल्कुल ख़त्म कर देंगे। इस तरह हम अपने बच्चे का टारगेट अचीव करेंगे। Thank you.